Hello my dear students, welcome to ATP Star Kota. बच्चों, जैसे जैसे NTSE पास आ रहा है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की इंपॉर्टेंस बढ़ती चली जा रही है। आपको बहुत ज़रूरी है कि आप previous year questions specially stage one के तो सारे स्टेट्स के लगाइए ताकि आपकी और अच्छे से प्रैक्टिस हो पाए। आप जिस स्टेट को बिलोंग करते हैं वो तो आपको लगाने ही है, बट फॉर मोर प्रैक्टिस आप बाकी स्टेट्स के क्वेश्चंस को भी ज़रूर प्रैक्टिस करें। तो आज फिर से हम एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को लेने वाले हैं और क्वेश्चन आ रहा है मोल कॉन्सेप्ट के टॉपिक से, राइट? ये जो क्वेश्चन पूछा गया है ये महाराष्ट्र के स्टेज वन 2021-22 में पूछा गया है और क्वेश्चन हालांकि बहुत सिंपल है, अगर आप बेसिक्स भी जानते हैं मोल कंसेप्ट के तो भी आप बहुत इजीली इसको कर पाएंगे। क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कि कैल्शियम बाइकार्बोनेट, जिसका फॉर्मूला क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है, बहुत बार ये होता है कि कंपाउंड का नाम दे देते पर फॉर्मूला नहीं देते, बट इस क्वेश्चन में फॉर्मूला ऑलरेडी गिवन है, तो कैल्शियम बाइकार्बोनेट के वन मोल में कितने नंबर ऑफ एटम्स होंगे वो आपसे पूछा है। तो देखो इसको कैसे सॉल्व करना है। जब हम कैल्शियम कार्बोनेट बाइकार्बोनेट की बात करेंगे तो फॉर्मूला ये बन जाएगा, राइट? अब इसको हम वन मॉलिक्यूल मान सकते हैं, वन यूनिट मान सकते हैं, वन मॉलिक्यूल मान सकते हैं। तो इसके एक मॉलिक्यूल में, कैल्शियम बाइकार्बोनेट के एक मॉलिक्यूल में हम काउंट कर सकते हैं कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं। तो फॉर्मूले से हम समझ में आ रहा है एक कैल्शियम का एटम है, दो हाइड्रोजन के एटम हैं, ब्रैकेट के बाहर टू लिखा हुआ है, ये ध्यान देना है आपको, दो कार्बन के एटम है और ऑक्सीजन के थ्री इंटू टू सिक्स एटम्स हैं। इस तरीके से हम फॉर्मूला देखकर एक मॉलिक्यूल में नंबर ऑफ एटम्स काउंट कर सकते हैं। तो one molecule of calcium bicarbonate में क्या है, एक कैल्शियम का एटम है, दो हाइड्रोजन के एटम है, दो कार्बन के एटम है और सिक्स ऑक्सीजन के एटम्स हैं। इन सबको टोटल करें तो टोटल एटम्स कितने आ जाते हैं, इलेवन एटम्स आ जाते हैं। बट आपसे क्वेश्चन में पूछा है इसके एक मोल में कितने नंबर ऑफ एटम्स होंगे। तो मॉलिक्यूल को जब आप मोल में कन्वर्ट करते हो तो आप क्या करते हो, एवोगैड्रो कांस्टेंट यानी Na से मल्टीप्लाई करते हो। तो अगर आप मॉलिक्यूल को मोल में कन्वर्ट करोगे तो you will multiply by Na, that is six point zero two into ten raised power twenty three, तब ये बन जाएगा वन मोल मॉलिक्यूल। अगर आपने LHS को Na से मल्टीप्लाई किया है तो सिंपल आप RHS को भी क्या करोगे, Na से मल्टीप्लाई कर दोगे to maintain that ratio, right. तो अगर आप मॉलिक्यूल को Na से मल्टीप्लाई करके मोल में कन्वर्ट कर रहे हो तो आपको एटम्स को भी क्या करना है, Na से मल्टीप्लाई करके मोल ऑफ एटम्स में कन्वर्ट करना है, राइट। तो अगर इस तरीके से आप करोगे तो बहुत ईजिली आपका आंसर आ जाएगा 11 इंटू Na, Na जिसकी वैल्यू है six point zero two into ten raise power twenty three. आप ऑप्शंस देख सकते हैं, फर्दर कैलकुलेशन नहीं करी हुई, अगर फर्दर कैलकुलेशन करके आंसर गिवन है तो आप वो कर सकते हो, अदरवाइज इस क्वेश्चन में Na के फॉर्म में ही आंसर गिवन है तो आपका जो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आप कौन से ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हैं, कौन सी स्टेट को बिलोंग करते हैं और कहां-कहां आपको प्रॉब्लम आ रही है। ऐसा कोई क्वेश्चन जिसका सोल्यूशन आप हमसे चाहते हैं वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में डालिए। Thank you so much, good luck.